Hello cadets, welcome to the third lecture of your seventeenth chapter that is measurement. तो पिछले क्लास में अपन ने देखा था सारे के सारे quantity, milli, centi, deci, metre, deca, hecto, kilometre. तो सात यूनिट्स के बारे में देखा था अपन ने। उन सातों के बीच में रिश्ता भी देखा था कि दस दस बढ़ते जाते हैं, मतलब जो किलोमीटर है वो सबसे बड़ी क्वांटिटी और मिलीमीटर है वो सबसे छोटी क्वांटिटी है। तो किलोमीटर को अगर मिलीमीटर में कन्वर्ट करना है तो टेन से मल्टीप्लाई करते हुए जाना है रास्ते में, और मिलीमीटर को किलोमीटर में कन्वर्ट करना है तो टेन से डिवाइड करते हुए जाना है। चलो तो उसी को अपन आगे बढ़ाते हैं। अपन ने कल पढ़ा था पूरा मैट्रिक सिस्टम। चलो शॉर्ट फॉर्म और दिख लो, मिलीमीटर है तो देखो मिली का एम, मीटर का एम स्मॉल में, centimetre C small, metre small. तो याद रखना अभी यहाँ पर अपना बेस यूनिट क्या है, मीटर, तो मीटर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं सबको, मिलीमीटर, सेंटीमीटर, क्योंकि बेस यूनिट क्या है, मीटर। जैसे अपन वेट नापेंगे तो बेस यूनिट क्या है, ग्राम, तो क्या हो जाएगा, मिलीग्राम, सेंटीग्राम, डेसीग्राम। डन। चलो फिर ये डेसीग्राम, तो D small, decimetre, sorry decimetre, फिर बेस क्वांटिटी मीटर, ठीक है। फिर उसके बाद डेकामीटर, तो ये बड़ा, मतलब याद रखना बड़ा डी मतलब डेका, स्मॉल डी मतलब डेसी। फिर hecto, small H M, hectometre and then kilometre, ठीक है। तो इस तरीके से ये सारे शॉर्ट फॉर्म्स हैं किसके, मिलीमीटर, सेंटीमीटर, डेसीमीटर, डेका मीटर, फिर डेकामीटर, हेक्टोमीटर एंड किलोमीटर। ये पूरे के पूरे के शॉर्ट यूनिट्स हैं। मतलब अगर कभी भी शॉर्ट यूनिट्स में अगर मैं दे दूं कि 400 dm is equal to how many kilometre, तो आपको समझ में आ रहा है कि डीएम छोटी क्वांटिटी है, किलोमीटर बड़ी क्वांटिटी है, तो डिवाइड करना है किससे, एक दो, सौ से डिवाइड करना है। तो जैसे ही आप इसको सौ से डिवाइड करोगे तो it will be four kilometre, मतलब 400 डेकामीटर इक्वल टू 4 किलोमीटर। चलो तो कुछ कुछ क्वेश्चंस हैं, बहुत इजी, बहुत इजी क्वेश्चंस हैं आपकी स्क्रीन के ऊपर, जल्दी से करो, फिर वेट पढ़ना है। स्क्रीन पॉज करो, अटेम्प्ट करो। Convert two by five metre into centimetre. Metre centimetre तो आपको याद ही रहता है, सेंटीमीटर, मीटर, मिलीमीटर, ये तीन तो अपन जनरली यूज करते हैं डे टू डे लाइफ में, यस। तो ये तीनों आपको याद है, तो आपको पूरा वो लिखने की जरूरत नहीं, अदरवाइज आप लिख के भी देख सकते हो। मिली, सेंटी, डेसी, मीटर, ठीक है, डेका, हेटो, किलोमीटर। अब देखो किसको किसमें कन्वर्ट करना है, मीटर को कन्वर्ट करना है सेंटीमीटर में, तो मल्टीप्लाई करना पड़ेगा किससे, टेन और टेन हंड्रेड से। तो टू बाई फाइव को आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो, टू बाई फाइव को आप देखो यहां पर, यहां पर लिखता हूं, टू बाई फाइव को आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो, तो फाइव टू जा टेन, जीरो, टू टू जा फोर्टी, तो forty centimetre, two by five metre is your forty centimetre. गलत किया क्या?
टू बाई फाइव मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना था, हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया तो फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, जीरो टू टू ज़ा फोर्टी, फोर्टी सेंटीमीटर होगा। ऑप्शन में लिखना भूल गया होगा, इसको फोर्टी कर लो एक को, चलो फोर्टी सेंटीमीटर, तो A is the correct answer. ठीक है, तो two by five metre is your forty centimetre. Hundred से मल्टीप्लाई किया, कैसे पता चला? ये लिखा milli centi decimetre deca hecto kilometre, तो मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है, उधर जा रहे हैं तो मल्टीप्लाई, और सेंटीमीटर से मीटर करते तो डिवाइड बाई हंड्रेड। अगर एक जा रहे हैं तो टेन से, दो जा रहे हैं तो हंड्रेड से, तीन जा रहे हैं तो थाउजेंड से, चार जा रहे हैं तो टेन थाउजेंड से। चमक गया। चलो नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, स्क्रीन को पॉज करो और अटेम्प्ट करो। कन्वर्ट कर लिया अटेम्प्ट? इजी इजी सवाल है यार, क्या दिमाग से पैदल हो गया। चलो convert 220 millimetre into metre, millimetre को मीटर में कन्वर्ट करना है, तुरंत लिख लो, centi milli centi deci metre deca hecto kilometre. ठीक है, तो मिलीमीटर को कन्वर्ट करना है किसमें? मीटर में। तो क्या करना पड़ेगा बताओ? अपन कहां जा रहे हैं? राइट में, राइट में जा रहे हैं तो डिवाइड करना पड़ेगा कितने से? एक दो तीन, वन थाउजेंड से। तो 220 को आप वन थाउजेंड से डिवाइड कर दो तो तीन के आगे डेसिमल लग जाएगा, एक दो तीन, तीन के आगे डेसिमल लग जाएगा, तो zero point two two, zero point two two metre. Millimetre को कन्वर्ट करोगे ना, इसमें भी ऑप्शन नहीं दिया हुआ है क्या? बताओ क्या हो गया है? ज़ीरो पॉइंट टू टू मिलीमीटर, तो आंसर इज योर डी। ठीक है, चलो अगर आपका आंसर आ रहा था पॉइंट टू टू और अगर आपको ऑप्शन नहीं मिल रहा था तो कोई बात नहीं, अगर आपका ये आंसर आया तो मतलब करेक्ट है। Okay, point two two metre, millimetre को किसमें कन्वर्ट करना था? मीटर में, तो आपने किससे डिवाइड किया? वन थाउजेंड से। जब आप वन थाउजेंड से डिवाइड करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा? मीटर। तो कितना आ गया? Point two two metre. Done. Option नहीं था कोई बात नहीं, आपका आंसर आया ना, बस आपका आंसर ये आया तो बल्ले बल्ले नाचो गाओ ऐस करो और क्या। चलो good. Now convert seven by three है, कोई डॉट डॉट नहीं है, seven by three DM into DM, capital DM into small DM. तो कैपिटल डीएम क्या है? डेकामीटर, स्मॉल क्या है? डेसीमीटर। तो क्या करो भैया, लिख लो लाइन से, मिलीमीटर, सेंटीमीटर, डेसीमीटर, सिर्फ मीटर। ठीक है, milli centi decimetre deca hecto kilometre. देखो किसमें कन्वर्ट करना है? डीएम से डीएम में कन्वर्ट करना है। तो अपन कहां जा रहे हैं? लेफ्ट में, तो मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। मल्टीप्लाई करना पड़ेगा किससे? टेन और टेन हंड्रेड से, तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो, seven by three into hundred. ठीक है, तो seven hundred by three, divide नहीं हो रहा है तो उसको ऐसे भी छोड़ सकते हो, या मिक्स्ड फ्रैक्शन में छोड़ सकते हो, या डेसिमल थोड़ा सा निकाल के छोड़ सकते हो। जैसे थ्री टू जा सिक्स वन, थ्री थ्री जा नाइन वन, थ्री थ्री जा nine one, dot three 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 आते रहेगा। तो आप आंसर भी ऐसे भी डाल सकते हो, two thirty three point three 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 three. Then या ऐसे फ्रैक्शन में भी छोड़ सकते हो सेवन हंड्रेड बाई थ्री। तो ऑप्शन में क्या दिया है उसके हिसाब से डिपेंड करेगा। Then clear हो गया, इजी था। बस ये याद रखना है, क्या याद रखना है, milli centi deci metre deca hecto kilometre. और फिर उसके बाद तो इतना आसान हो गया, मतलब कि दिमाग से पैदल लोग भी कर लेंगे। चलो now measurement of weight. Weight का क्यों इंपॉर्टेंस है मैंने ये बताया था। वेट मतलब कोई चीज कितनी भारी है, कितनी ज्यादा है, कितनी कम है, ये कौन बताता है, weight. Weight is a measure to find how much an object is heavy और लाइट, कितना भारी है या कितना हल्का, ये कौन बताता है, ये वेट बताता है। ठीक है क्या। तो commonly used units are of weight are kilo, kilogram, gram, quintal, ton, ये सब है। कॉमनली यूज्ड क्वांटिटीज जो आपकी होती है कौन कौन सी है, किलोग्राम, ग्राम, क्विंटल, टन, ये सब है। ठीक है, बाकी वो भी है ग्राम, मिलीग्राम, सेंटीग्राम, डेसीग्राम, लेकिन ये सबको अपन ज्यादा यूज नहीं करते। हाँ, मिलीग्राम को यूज करते हैं, ग्राम, मिलीग्राम, किलोग्राम, ये तीनों आप ज्यादा यूज किए होगे, ज्यादा सुने होगे। क्विंटल और टन भी अपन डे टू डे लाइफ में यूज करते हैं। चलो तो इन सब के बीच का रिश्ता देखते हैं। अगर मैं आपको बताऊं मिलीमीटर से लेकर के किलोमीटर तक का याद करने की जरूरत नहीं है, नो नीड टू रिमेंबर। क्यों सर, अपन को तो वो याद ही है ना, milli centi decimetre deca hecto kilometre. तो यहां से लेके यहां तक का कन्वर्जन याद रखने की जरूरत नहीं है, वो गाने से याद हो जाएगी। ठीक है, ये पूरा यहां से यहां से यहां तक ये याद करने की जरूरत नहीं है, ये तो गाने से हो जाएगी। कैसे अभी करके बताऊंगा मैं आपको। ठीक है, milli centi decimetre deca hecto kilometre. Sir क्या याद करना है, बस आपको ये याद रखना है कि एक क्विंटल में 100 किलो होते हैं और एक मैट्रिक टन में 10 क्विंटल होते हैं। ठीक है, और एक क्विंटल 100 तो 10 क्विंटल कितने हो गए, मतलब 1000 केजी, 1000। आपको क्या याद रखना है, एक मैट्रिक टन, एक मैट्रिक टन में 10 क्विंटल होते हैं और एक क्विंटल में कितने होते हैं, 100 किलो। एक क्विंटल मतलब 100 किलो, एक क्विंटल मतलब 100 किलो, और एक मैट्रिक टन मतलब 10 क्विंटल मतलब 1000 किलो। 1000 किलो को एक मैट्रिक टन बोलेंगे और 100 किलो को एक क्विंटल बोलेंगे। क्लियर? तो ये दोनों चीजें याद करनी है आपको, सिर्फ ये ब्लू वाली, जो ये ब्लू वाली है you have to memorise this, नीचे वाली मेमोराइज करने की जरूरत नहीं है, रिमेंबर this. ठीक है, और ये नीचे वाले को याद करने की जरूरत नहीं है। क्यों याद करने की जरूरत नहीं है? क्योंकि अगेन आपको मालूम है milli centi deci base quantity, deca hecto kilo. अब यहां पर बेस क्वांटिटी क्या है, ग्राम। याद करो, देखो बेस क्वांटिटी, वेट के लिए बेस क्वांटिटी क्या थी, याद करो। ये देखो बेस मेजरमेंट यूनिट क्या थी आपकी वेट के लिए, ग्राम। ग्राम बेस है, फिर उसमें से बड़ी क्वांटिटी और छोटी क्वांटिटी है। तो आप वापस आ जाओ, ग्राम में आ जाओ।
तो base quantity is your gram, ठीक है। तो देखो अब मिलीग्राम, मिलीग्राम मतलब एमजी, सेंटीग्राम सीजी, डेसीग्राम डीजी, ठीक है, small D, deca capital DG, hecto HG और किलो केजी, ठीक है। अब सिंपल हो गया, वहां पर बेस क्वांटिटी क्या थी, मीटर, तो अपन सब में मीटर लगाए थे, millimetre, centimetre, decimetre, decametre, hectometre, kilometre. यहां पर बेस क्वांटिटी क्या है, ग्राम, तो आप यहां पर इन सब में क्या लगाओगे, ग्राम, ठीक है, मिलीग्राम, सेंटीग्राम, डेसीग्राम, ग्राम, ठीक है, डेकाग्राम, हेक्टोग्राम और किलोग्राम। अब इनमें से किसी में भी कन्वर्जन दे दे तो वही इधर से उधर जाते समय टेन से मल्टीप्लाई, उधर से इधर आते समय टेन से डिवाइड। बताओ, इजी है पूरे, मतलब जो क्वेश्चन आपने वहां पर किए थे वही same as it is ditto copy paste question यहां पर आ जाएंगे, ठीक है। तो डरने की कोई जरूरत नहीं है, शॉर्टकट याद रखना, सारे के सारे शॉर्टकट, ठीक है। वैसे तो आपको खाली बड़े बड़े वर्ड्स का याद रखना है, बाकी तो बाद में अगर जी है तो मतलब ग्राम है, और अगर बाद वाला एम है तो मीटर है, ठीक है। बाकी तो वॉल्यूम और मीटर एरिया में क्या आएगा वो मैं आपको बता दूंगा। टाइम में तो मैट्रिक सिस्टम फॉलो नहीं होता, टाइम में अलग होता है, वो मैं आपको बताऊंगा, वो आपको याद करना पड़ेगा। डन, चलो क्वेश्चन, दो तीन क्वेश्चन है, तीन क्वेश्चन है, उसके बाद आज आपकी छुट्टी पक्का, पूरी छुट्टी। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्लास में अपन करेंगे समय के बारे में, मैं समय हूं के बारे में बात करेंगे। Convert three gram to decigram five centigram into milligram, milligram में कन्वर्ट करना है उनको, ठीक है। जैसे अपन बोलते हैं ना कि फोर मीटर थ्री सेंटीमीटर को आप सेंटीमीटर में कन्वर्ट करो तो फोर मीटर मतलब चार सौ सेंटीमीटर और तीन सेंटीमीटर तो चार सौ तीन सेंटीमीटर होता है। वैसे ही आपको इसको कन्वर्ट करना है। स्क्रीन को पॉज करो और अटेम्प्ट करो। पक्का कर लिया? चलो देखो, नाउ माय टर्न. आपने बोला सर पहले लिख लेते हैं, मिली सेंटी डेसी मीटर, ठीक है, मिली सेंटी डेसी और फिर बेस क्वांटिटी ग्राम, फिर डेका हेक्टो किलो। अब ग्राम, ग्राम को किसमें कन्वर्ट करना है, मिलीग्राम में। ग्राम को किसमें कन्वर्ट करना है, मिलीग्राम। तो देखो टेन हंड्रेड थाउजेंड, थाउजेंड से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो three gram is your three thousand milligram. चमक गया, इजी है। Three gram is your three thousand milligram. अब देखो टू डेसीग्राम, डेसीग्राम को मिलीग्राम में कन्वर्ट करना है तो किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, हंड्रेड से। तो two decigram is equal to two hundred milligram. और फिर देखो क्या है, सेंटीग्राम, सेंटीग्राम को कन्वर्ट करना है भैया, सेंटी ना होना, सेंटीग्राम को कन्वर्ट करना है। तो सेंटीग्राम को आपने कन्वर्ट किया आपने मिलीग्राम में, तो किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, टेन से। तो five centigram is going to be equal to fifty milligram. तो सबको ऐड करो, टोटल कितना मिलीग्राम हो गया, तीन हजार दो सौ पचास मिलीग्राम। तीन हजार दो सौ पचास इज द आंसर। क्या बात है, वाह वाह वाह।
अब बेटा मौज कर दी, क्या लिख रहा हूँ, <laughs> मौज कर दी लिख रहा था, चमक गया। कन्वर्ट करना है तो क्या याद रखना है, milli centi deci base quantity, deca hecto kilo, milli centi deci metre deca hecto kilometre. आगे एग्जाम्पल नंबर फाइव आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा, टू के जी थ्री हेक्टोग्राम, ठीक है, टू किलोग्राम थ्री हेक्टोग्राम फाइव ग्राम को कन्वर्ट करना है डेसीग्राम में। अगेन स्क्रीन को पॉज करो, अब आपको समझ में आ गया इससे पहले वाले में कैसे किया था, तो ये सही बनना चाहिए आप सभी को, मैं बोल रहा हूं कि ये बनना चाहिए। स्क्रीन पॉज करो बेटा और अटेम्प्ट करो। देखो मैं बताऊं, थ्री के पहले लिख लो, कंफ्यूजन नहीं, लिख लो मिली ग्राम सेंटीग्राम डेसीग्राम ग्राम, फिर डेकाग्राम हेक्टोग्राम केजी किलोग्राम। चलो तो केजी को कन्वर्ट करना है भैया डेसीग्राम में, ठीक है, सब चीज को डेसीग्राम में कन्वर्ट करना है, तो टेन हंड्रेड थाउजेंड टेन थाउजेंड से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो two K G is equal to twenty thousand DG decigram. Done. सबको डेसीग्राम में कन्वर्ट करना है, सबको डेसीग्राम में कन्वर्ट करना है और बताना है टोटल डेसीग्राम कितना। तो टू केजी को डेसीग्राम में कन्वर्ट करने के लिए ten twenty ten hundred thousand ten thousand, तो टेन थाउजेंड से मल्टीप्लाई किया तो ट्वेंटी थाउजेंड डेसीग्राम हो गया। अब थ्री हेक्टोग्राम को कन्वर्ट करना है, हेक्टोग्राम को देखो, हेक्टोग्राम को कन्वर्ट करने के लिए टेन हंड्रेड थाउजेंड से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो थ्री थाउजेंड डेसीग्राम। फिर उसके बाद क्या है, उसके बाद आपका है फाइव ग्राम, फाइव, फाइव ग्राम को कन्वर्ट करना है, ग्राम को कन्वर्ट करना है किसमें, डेसीग्राम में, तो सिर्फ टेन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो फिफ्टी डेसीग्राम। तो कितना हो गया टोटल, तीन हजार, तेईस हजार पचास DG. This is the answer. मजा आया गया कि नहीं, मौज हो गई कि नहीं आप लोगों की, मजा आ गया आंसर? सिंपल था, इजी था, बस ये याद रखना है, फिर कोई टेंशन नहीं। चलो लास्ट क्वेश्चन, आज के लिए लास्ट क्वेश्चन, फिर नेक्स्ट क्लास में अपन आगे बढ़ेंगे। Convert four three zero zero gram into KG, gram को केजी के लिए थाउजेंड से डिवाइड करते हैं तो याद ही है, लेकिन नहीं याद है तो भी कोई बात नहीं। मिली सेंटी डेसी ग्राम, ठीक है, डेका हेक्टो किलोग्राम। क्या करना है, ग्राम को केजी में कन्वर्ट करना है। देखो हर बार जब लेफ्ट में जाते थे तो टेन से मल्टीप्लाई करते थे, अब राइट में जा रहे हैं तो टेन से डिवाइड, तो टेन से हंड्रेड से थाउजेंड से डिवाइड करना पड़ेगा। तो फोर्टी थ्री थाउजेंड को भैया थाउजेंड से डिवाइड किया, तीन जीरो ने तीन जीरो को बेरहमी से मार डाला, क्यों लड़ते हैं इतना ये लोग। तो आंसर आ गया आपके पास फोर्टी थ्री केजी। क्या सुंदर सा आंसर आया है, वाह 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 जी।
राम जी, चलो डन, बन गया। इजी है कन्वर्जन, लेंथ और मास दो चीज कर चुके हैं अपन, लेंथ की यूनिट और मास, वेट की यूनिट अपन देख चुके हैं सारी की सारी यूनिट। चलो अब नेक्स्ट क्लास में समय, टाइम की देखेंगे, फिर एरिया वॉल्यूम तो अपना आपका देखा ही हुआ है, वो सिंपल सिंपल हो जाएगा। लास्ट में पैसा पैसा और टेम्परेचर, ठीक है क्या। चलो तो आज इस क्लास को अपन यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, देखते रहो Sourabh Sir की क्लास। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।